इरिटेट हो चुकी है मनारा चोपड़ा, रो रही है मनारा, मनारा को बहुत ही ज़दा बुरा लग रहा है, इवन मनारा नील के साथ बैठे हुए ये भी बात कर रही थी कि मुझे यहाँ पर कोई पसंद नहीं करता है, मनारा का कॉंफिडेंट जो है वो कहीं न कहीं आता हुआ नजर आ रहा है एक बार फिर से, पर मनारा जिसे एनरजी में आजकल नजर आ रही है, वो एनरजी को ओवर कॉंफिडेंट घरवाले बोल रहे हैं और यही बात बोल रहे हैं कि इस चक्कर में ये बंदी काफे सरी चीज़े गलत करेगी, जो कि वीकेंड के बार प पिर से उसका पैच अपों के बहुत अच्छी दोस्ती बन रही थी, क्योंकि अब उसने ये बात बोली है कि समर्थ तेरे साथ है, इसलिए मैं ने तुझे कैप्टेंसी से बाहर निकाल दे और काफे सदा परसनल भी गया है, उसी लड़ाई के बीच में जो है, आईशा ने इसलिए मुनावव फारुक ही ने भी काफे सरी बाते बोली है, काफे सरी लड़ाई जगडा मनारा के साथ हुआ है, जहां पर मनारा काफे सदा इडिटेट हो चुकी है, और किचन एरिया में काफे सदेर तक नीचे सर करके खड़ी हुई थी, और वहीं पर थोड़ी देर मे उड़ती और अपने बाल जो है काफी ज़दा नोचते कि भई अभी मैं करूं तो करूं क्या इलिटेट हो जाते हैं इंसान कि कोई भी अपना लगी नहीं रहा है काफी अकेला फील जो है वो कर रही है हाला कि समर्थ और एशा तो मनारा के साथ हैं पर जिनको उसने दिल से अपना माना जैसे कि मुनावर फारुक ही और अभी शेक को भी माना था वो ही जो है उसके साथ नहीं है तो उसको बुरा तो यार जरूर लगेगा ये वाला सीजन जो है ना काफी जादा कॉंप्लिकेटेड है मैं मुझे ही काफी सथा कॉंप्लिकेटेड लग रहा है मैं मु पीच पीच में टॉंड मारती है, वो मुझे पसंद नहीं, अभी जनता जो है, जो मुनावर की जनता है, वो एक्चुली में मनारा की टॉंडिंग बाजी को पसंद नहीं करें, मनारा को भी हेट कर रहे हैं, और इसको भी आईशा को भी हेट कर रहे हैं, काफे सदह कॉंपलिक